सो, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाली है क्योंकि आज सिर्फ फेस पर लगाना है vitamin C based product. So hello you beautiful people, this is Angel Singh and welcome back to my channel. Thank you so much for coming back here again. Well, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे पहले प्रोडक्ट से जो कि है Good Vibes का one of my personal favourite brand Good Vibes का स्लीपिंग mask, जो कि vitamin C based sleeping mask है। इस प्रोडक्ट को लगाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आप Vitamin C का एक रूटीन करना चाह रहे हैं तो ये तीन प्रोडक्ट्स जो मैं आगे लगाने वाली हूँ इनको ज़रूर ध्यान से देखिएगा। पहला जो ये mask है ये आपकी स्किन में डीप लेयर जाकर आपकी स्किन को रिजुविनेट करता है, Vitamin C की वजह से रेडियंस लेकर आता है, स्किन को बहुत ही ज़्यादा ग्लो देता है और उसके साथ साथ आपकी स्किन में जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं उनको लाइटन करने का काम करता है, ब्लेमिशेस पे काम करता है और उसके साथ साथ आपके स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करता है, रेडियंस को रिस्टोर करता है, स्किन को रिवाइटलाइज करता है और बहुत ही ज़्यादा प्योर रिफ्रेशिंग फीलिंग आपको लगाने के बाद देता है। तो इसको आपको नाइट में लगाना है। ऑल्दो मैं यहाँ पर वीडियो बना रही हूँ तो मैंने इसको दो घंटा लगा कर रखा था। आप इसी के बाद देखेंगे फेस पर कितना ज़्यादा ग्लो आया है। उसके बाद सेकेंड स्टेप में हम लेंगे Vitamin C serum. अगेन यहाँ पर मैंने लिया है Good Vibes का Vitamin C. सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में अगर कोई सीरम आता है Vitamin C का तो yes it is from Good Vibes. बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव, प्लस इसके जो रिजल्ट्स हैं आपको विद इन टू थ्री नाइट्स में ही आपको दिखाई देने लग जाएंगे। तो wrinkles पे काम करेगा, स्किन को सपल और स्मूथ बनाता है, बहुत ही ज़्यादा रेडियंस और ब्राइटन करता है स्किन को और प्लस उसके साथ साथ नरिश करता है डीप लेयर पे जाके और मॉइस्चराइज भी करता है। और जैसा कि मैंने कहा कि बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है तो इसको थोड़ा सा लगाइए, सिर्फ एक या दो drop and you are good to go. और ये डीप लेयर्स पे जाके आपकी स्किन पर जाकर अब्जॉर्ब हो जाता है। बहुत ही नॉन ग्रीजी सीरम है, इसको लगाइएगा ज़रूर, इससे आपकी स्किन में दुगना फ़र्क जो है वो दिखाई देने लग जाता है। और अब लिया है मैंने लास्ट में third product again from Good Vibes का vitamin C glow gel cream. Even though it is said that it is gel cream, लेकिन ये जेल जैसा टेक्सचर इसका है नहीं, काफ़ी ज़्यादा लिक्विड कंसिस्टेंसी में आपको दिखाई देती है। skin Brightening के लिए, स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए और डार्क स्पॉट्स को रिमूव करने के लिए, एक्ने के mask को हटाने के लिए और फेस पे अच्छी सी चमक लाने के लिए अगर आपको कोई क्रीम लगानी है इसके बाद तो Vitamin C से भरपूर एक क्रीम ज़रूर लगाइए। यहाँ मैंने Good Vibes की लिए, काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग इसके रिव्यूज़ हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्रीम है। बस एक ही प्रॉब्लम है इसमें कि ये लिक्विड कंसिस्टेंसी के साथ आती है, ये जेल कंसिस्टेंसी के साथ नहीं आती है। नॉन ग्रीजी फार्मूला है, फटाफट से स्किन में अब्जॉर्ब हो जाती है and it is going to give you a bright amazing natural glow जो कि डार्क स्पॉट को भी हटा के और आपकी स्किन में एक अच्छी सी चमक ला के आपके फेस को बहुत ही ज़्यादा रिजुविनेटेड लुक देता है। तो ये तीनों की तीनों जब आप फेस पर चीज़ें लगाते हैं तो एक तरह से आपका ना पूरा का पूरा फेस ब्रांड न्यू जैसा लगने लग जाता है। It is that effective. So yes, skin brightening की रेंज में अगर Vitamin C से रिलेटेड आप प्रोडक्ट्स का रेंज ढूंढ रहे हैं, ये तीनों प्रोडक्ट्स Good Vibes के मैंने खुद ट्राई किए हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और काफ़ी अच्छी बात जो है इसकी वो ये है कि अफोर्डेबल और रीज़नेबल प्राइस पे बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट का रेंज है Vitamin C का Good Vibes के अंदर। तो yes, if you really want to give it a try then please click the view product section और वहाँ पर जाके आप प्रोडक्ट को देख भी सकते हैं, इसके प्राइस को देख सकते हैं, न्यू ऑफर्स देख सकते हैं और चाहे तो इसको बाय भी कर सकते हैं। तीनों के तीनों प्रोडक्ट्स को ट्राई ज़रूर करके देखिएगा, खासकर अगर आपकी ऑयली स्किन है और ट्रांजिशन के मौसम में ये ड्राई टी जोन की जो प्रॉब्लम आती है, अगर इससे आप सफ़र कर रहे हैं तो बिल्कुल आपका ट्राई बनता है। तो ये इस प्रोडक्ट को मैंने टैग कर दिया है, go and check out the product. And ये थी आज की video. I hope you like today's video. In case if you did, do not forget to give it a big fat thumbs up. Also don't forget to subscribe to my channel as I come up with lots and lots of effective DIYs and honest product reviews. So yes, consider subscribing. और अगर इंस्टाग्राम पे आपने मुझे फॉलो नहीं किया है तो अभी के अभी जाके फॉलो भी कर सकते हैं आप। दी Madams Choice मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है और मैं मिलूंगी आपसे बहुत जल्दी इन द नेक्स्ट वीडियो। तब तक अपना ख्याल रखिए और एक बात आपको बिल्कुल नहीं भूलनी और वो क्या है, you are beautiful, stay beautiful and be beautiful. God bless you, bye.